विश्व बैंक के संस्था जिसका नाम है इंस्टिटुशनल इंटेग्रेटी जो वर्ल्ल बैंक की एक संस्था है जो वर्ल्ल बैंक के तहट जो दुनिया भर में काम किये जाते हैं उनकी स्वक्ष्षता उनकी मानक और उनमें जो खर्च और वे होता है उसका अध्यन करते हैं और उस प्रतिवेदर ने ये बताया है कि भारत में जो नाशनल हाइवे और अथोरिटी के जो पत्व दिर्मान के कारे हैं उसमें बड़े मातरा में करप्षन है और कॉंट्राक्टर्स की करप्षन जो समवेदक हैं उनके करप्षन के बारे मुन ने चर्चा की है और उसमें जाली इन्वाइसेज जो पैसे दिये जाते हैं सड़क निर्मान के लिए उसका उप्योग दूसरे प्रोजेक्टों में किया जा रहा है स्वतंत्र तौर पर अधिकारियों को घूस दिया जा रहा है अधिकारियों को तौफा और बड़े होटलों में ठैराया जा रहा है और यहां तक की जो बड़े ट्रक्स इत्यादी जो रोलर्स रोड रोलर्स इत्यादी जो खरीदे जाते हैं उस पैसे के तहद सड़क निर्मान के लिए उसका उप्योग दूसरे और तीसरे प्रजेक्ट्स में किया जा रहा है यह अपने आप में एक संसनी के खुलासा है क्योंकि ध्भारती जनता पार्टी इस विशे को हमेशा उठाती रही है कि आज जो लक्ष था इस देश में राश्ट्रिय उच्पत के निर्मान का सरकार ने सदे विए घोशना की है कि उसका लक्ष 20 किलोमीटर प्रति दिन है और भारत में जो सड़कों का निर्मान हो रहा है वो मात्र 4-5 किलोमीटर प्रति दिन हो रहा है भारत सरकार अपने लक्ष से 83-85 प्रतिशत पीछे है जो विश्व बैंक का खुलासा है और जो इस देश में सड़कों के हलात हैं और सड़कों के निर्मान की प्रगती है विशेश करके राश्टिय उच्पतों की ये दोनों बाते एक दूसरे के पूरक के रूप में उभर के आ रहे हैं और सत्यापित कर रहे हैं कि इस देश में सड़क निर्मान में विशेश करके नाशनल हाईवे ऑथरिटी में बड़े पैमाने पर समवेदों के साथ कॉंट्रैक्टर्स के साथ बड़े पैमाने पर लूट पार्ट मचा हुआ है ये सिर्फ चिंता का विशेश नहीं है देश के आर्थिक नीव को कमजोर करने का एक बड़ा सजिश है भारती जनता पार्टी इस पूरे बयान पर जो वि मंत्राले ने ट्रांस्पोर्ट मंत्राले को भेजा है इसकी पूरी जाच होनी चाहिए और इसका पूरा खुलासा होना चाहिए कि राष्ट्रिय उच्पत्थों के निर्मान में किस हद तक ये घुटाला है और हमें लगता है कि हजारो करोर उरुपे का घुटाला फिर इस के सामने उसका तस्वीर उभर के आ रहा है हम सब स्वागत करते हैं दुनिया भर में वो ताकत जो आतंकवाद से लड़ना चाहते हैं और फिर से एक बार हफीज मुहमत साइद के खिलाफ अमेरिका ने लगभग दस मिलियन डॉलर यानि की लगभग पच्चास करोड उपे क कि राशी उसकी गिरफतारी और उसके उसे नयाई खिरासत में लिए जाने के लिए घोशना की हैं उसके साथ काम करने वाले उनके डेपुटी के खिलाफ भी इनाम घोशित किया गया है भारत सरकार ने स्वागत किया है भारती जनता पाटी भी इसका स्वागत करती है लेकि भर को इस बात का अनुमान ही नहीं प्रमान भी मिल गया है कि पूरे दुनिया में अगर सबसे बड़ा खत्रा और दुनिया के सबसे खतरनाक आतंकवादी यदि किसी देश में बस रहे हैं उस देश का नाम पाकिस्तान है जो भारत का पडोसी है हफीज मौमद साइड जिसने 2008 में मंबई के ताज होटेल और मंबई शहर में जो आतंक और आकरमन किया था जिसमें 186 लोग मारे गये थे जिसमें 6 अमरीकी भी शामिल थे और उस पूरी योजना बनाने में उसका हाथ था आज भी पाकिस्तान में है और पाकिस्तान के भीतर और पाकिस्तान के सुरक्षा में है पाकिस्तान आज पूरी दुनिया के लिए खत्रा के रूप में उभर के आ गया है और विशेश करके उस प्रिष्ट भूमी में जब उसामा बिन लादिन पाकिस्तान में वर्षों तक्षी पे रहे थे अमेरिका को कानो कान खबर ना मिला था उसामा बिन लादिन को भी पाकिस्तान में एक मिलिटरी कैम्प के निकट पाया गया हमें लगता है कि पूरी दुनिया को छेतना चाहिए कि आखिर पाकिस्तान के साथ किस प्रकार से निप्टा जाए और पाकिस्तान किस प्रकार से सिर्फ भारत में ही आतिकवाद नहीं बढ़ा रहा है बलकि पूरी दुनिया में आतंकवाद का एक सरगना के रूप में उभर के आया है भारती जन्ता पार्टी इसे नाम का स्वागत करती है लेकिन साथ साथ पूरी दुनिया से ये आगरे करती है कि पाकिस्तान आज आतंकवाद का हब है और उस आतंकवाद के हब को समाप्त करने के लिए पुरी दुनिया की ताकत को एक होना पड़ेगा Well, the US government has announced a reward of 10 million dollars on the arrest and trial of Mr. on the arrest and trial of Mohamed Hafiz Saeed who has been responsible for the attack in Mumbai in 2008 he was the chief architect of the plan for attacking Mumbai and killing 166 people, injuring many others including 6 Americans it's a welcome step but the fact that he was the chief architect of the attack in Mumbai from Pakistan is a fact which should be kept in mind Pakistan is the hotbed of terror across the world not only for India it's a matter of grave concern especially in the backdrop when Osama bin Laden was tracked down in Pakistan within the premises very close to the military camp it's a matter of great concern not only for India but for the whole world that Pakistan is the hotbed of terror not only for India but for the world itself we welcome this step the world must unite to see that terrorism and terrorists are flushed out from Pakistan there should be a complete unanimity on that count there is an organization which looks into the affairs of World Bank which assesses the World Bank issues and it's called the Institutional Integrity Unit of the World Bank and it has come out with a report which says about the fraudulent and corrupt practices of the contractors associated with road construction especially the National Highway Authority of India and I said that the contractors along with the officials of NHAI issue fake invoices indulge in diversion of funds to other projects other than those sanctioned for the roads bribes are a common phenomenon feature of those activities gifts and hotel amounts are spent on individuals in NHAI and there is a huge diversion of funds for heavy equipments which have been purchased by the National Highway Authority of India and those are diverted to other projects this indicates the stand of the Bharati Janata Party because Bharati Janata Party has been saying that we must find out why the target of 20 kilometers a day which was announced are is touched the the as